पे सब्सक्राइब का लाल बटन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर बेल आइकन नहीं प्रेस किया ज़रूर कर दें ताकि आपको नए वीडियो की सूचना मिलती रहे। और अच्छे अच्छे वीडियोस हम बनाते रहते हैं हर कंपनी के बारे में, हमारे स्टॉक के बारे में, और जो हमारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स रिकमेंड भी करते हैं सर इस पर वीडियो बनाइए, तो समय जैसे मिलता है मैं बनाने की पूरी कोशिश करता हूँ। आइए आगे बढ़ते हैं, पहले हम कमेंट्स लेते हैं फटाफट, क्योंकि कमेंट्स देखिए यहाँ पे कश्यप पटेल साहब ने कहा एवेन्यू इन्फीबीम पे बनाइए, पहले भी मैंने बनाया, फिर से मैं बना दूंगा, इनके क्यू फोर के रिजल्ट्स भी आ चुके होंगे, तो thank you, good job sir, thank you. Mukund Budna Bubna साहब, हाँ sir which website are you doing the analysis on? Of course मैं आपको बताता हूँ अभी, और मेरे कई सब्सक्राइबर्स फ्रेंड्स जो है पूछते रहते हैं कि सर आप कौन सी वेबसाइट देख के सारी चीज़ें बताते हैं, तो ज़रूर मैं आपको पहले मैं कमेंट्स में सबको टेक्स्ट के द्वारा भी मैं उनको बता देता था, लेकिन अब मैं वर्बली बता देता हूँ ताकि जो लोग देख रहे हैं उनको पता चल जाए। और जगत सिंह साहब thank you, Jyoti Prakash Pradhan साहब not a good stock for the long term view, thanks for the information. हाँ बिल्कुल, मैंने भी अदानी एनर्जी पे रिकमेंडेशन अपनी नहीं दी है, तो आपकी अपनी खुद के एनालिसिस या आपके खुद की होमवर्क रिसर्च ज्योति साहब ने बहुत अच्छा कहा यहाँ पे, अच्छा लगा मुझे जान के। रंजीत त्यागी साहब ने यहाँ पे पूछा, I have I see you have use different sites, two of them being Money Control and well let me the second to myself for now. Of course मैं बताता हूँ कि अभी कौन कौन सी वेबसाइट मैं जनरली यूज़ करता हूँ। बहुत सारी वेबसाइट्स उपलब्ध हैं इस मार्केट में, अगर गूगल सर्च करेंगे तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो मैं यूज़ करता हूँ उसमें मोस्टली है money control dot com, markets mojo और मेरे एच डी एफ सी की भी है। कभी कभी मैं हेल्प लेता हूँ अगर कुछ डेटा मुझे नहीं मिलते तो मान लीजिए इन्वेस्टिंग डॉट कॉम अगर कैंडल वगैरह देखना होता है या चार्ट देखना होता है investing dot com, screener dot in है, लेकिन स्क्रीनर में कभी कभी क्या हो जाता है कि उसमें बहुत सारी डेटा अपडेटेड नहीं रहते, तो आप मनी कंट्रोल, मार्केट्स मोजो इन सब पे आप बिल्कुल जा सकते हैं, मेनली मैं देखता हूँ इन पे। और विपुल कुमार देखा साहब ने कहा make case study on Adani gas, of course मैं बनाऊंगा, थोड़ा मुझे समय दीजिए सर। और इन्होंने भी कहा कि ये स्टॉक ठीक नहीं है, अविनाश तारवे साहब ने थे, thank you for comment. And चलिए बढ़ते हैं आज का जो स्टॉक है, जो आज का आज की कंपनी है KRBL लिमिटेड, इक्कीस मई दो हज़ार उन्नीस ग्यारह बजकर तिरपन मिनट पे बी एस सी पे तीन सौ चवालीस रुपये का भाव पे ट्रेड कर दस रुपये की बढ़त के साथ है। और जिसको इसका साल का जो लो था दो सौ अठहत्तर रुपये और साल का जो हाई था पाँच सौ छप्पन रुपये, और हाई से अभी काफ़ी नीचे है। Hundred percent people are saying that you can buy it in centimetre. And हम कंसोलिडेटेड जो मार्केट कैप है, तो मार्केट कैप क्या होता है? मार्केट कैप वो होता है जो जितने भी शेयर्स इशू हुए हैं और जिस भाव पे आजकल ट्रेड हो रहा है, तो उसको जब हम पूरा मल्टीप्लाई करते हैं तो जो आता है टोटल वो इसकी कैपिटल हो जाती है। अर्निंग पर शेयर है जो आपके एक शेयर पे कितनी कमाई होती है, तो यहाँ पे इक्कीस रुपये सैंतीस पैसे है। पी है जो प्राइस टू अर्निंग है वो निकाला जाता है, इसको भी मैं बताऊंगा किस दिन वीडियो में, सिक्सटीन पॉइंट टू फोर है। और बुक वैल्यू, बुक वैल्यू क्या है कि बुक वैल्यू पर शेयर के हिसाब से ऐसे निकाल सकते हैं कि मान लीजिए कंपनी की जितनी भी वर्थ है, जितनी भी एसेट्स है, टोटल अगर लिक्विडेट होती है तो जो पर शेयर के हिसाब से बुक वैल्यू उसकी आएगी, ये इतनी आपको अमाउंट मिलनी ही मिलनी है। किसी प्रकार से अगर कंपनी बंद होती है तो पर शेयर के हिसाब से ये इतनी निकलेगी एक सौ पंद्रह रुपये, एक सौ पंद्रह, one fifteen point eight seven. Dividend है तो डिविडेंड अगर देखते हैं यहाँ पे हम देखते हैं कितना डिविडेंड यील्ड है, seven zero seven zero point seven two percent और फेस वैल्यू एक की है। तो मेरे विचार से यहाँ पे अभी टू फिफ्टी परसेंट दिया है, तो इसका मतलब यहाँ पे हो गया फेस वैल्यू एक की है तो ढाई रुपये पर शेयर के हिसाब से इन्होंने डिविडेंड दिया है लास्ट समय। तो और मार्केट खैर इंडस्ट्री पी है फिफ्टीन की और इंडस्ट्री पी से थोड़ी सी ज़्यादा है। एनीवेज अभी अपडेटेड वर्जन नहीं होगा। Deliverable eighty one point one four percent और डिलीवरी इसकी ज़बरदस्त डिलीवरी है। सीधे हम चलेंगे एज पर मैनेजमेंट, जैसे इनका मैनेजमेंट है, जैसे ग्रोथ है, कैपिटल स्ट्रक्चर, उस हिसाब से एक एनालिसिस करने के बाद जो वेबसाइट पे दिखाया गया है वो गुड क्वालिटी कंपनी है। It's just information कि इसमें किसी प्रकार का आपको डाउट नहीं है। सेल्स ग्रोथ देखिए seven point two zero percent, EBITDA growth है fifteen point four six percent की और R O C return on capital employee है twenty two point four nine percent की, R O E return on equity है twenty point nine zero percent की, जो कि अट्रैक्टिव है, काफ़ी अट्रैक्टिव है। तो इस लिहाज से कंपनी की जो वैल्यूएशन है अभी अट्रैक्टिव पे ट्रेड कर रही है। अगर आपको 550 के नीचे के मिलती है तो ऑब्वियसली it's attractive price है, 346 का जो भाव चल रहा है। और अगर किसी कारणवश और नीचे जाता है, मुझे लगता नहीं है, लेकिन हो सकता है मार्केट है, तो ये एक बाइंग का अच्छा समय है, थोड़ा-थोड़ा आप ले सकते हैं, एक अच्छी कंपनी है। और फाइनेंशियल ट्रेंड यहाँ पे फ्लैट दिखा रहे हैं। रिटर्न्स हम देखेंगे, रिटर्न्स भी देख के आपको भी थोड़ा सा ये समझ आएगा कि 10 साल में कंपनी ने कितना अपने निवेशकों को दिया है। तो दा हम 10 साल पहले जिन्होंने पैसे लगाए होंगे तो 4000 का रिटर्न है, 4000 के आसपास का। तो इसका मतलब अगर आपके पास 1 लाख थे तो आपके 41 लाख हो गए हैं। अगर 5 सालों का रिटर्न हम देखेंगे तो 422% के रिटर्न है, तो ये भी ज़बरदस्त है। 4 सालों में इसने 94% के रिटर्न दिए हैं, ये भी ठीक है, ओके ओके है। लेकिन 3 सालों में यहाँ पे 26% के थोड़ा कम है। 2 सालों से यहाँ पे नेगेटिव में है, एक साल में भी 22% के नेगेटिव में। ईयर टिल डेट जनवरी से लेकर अभी 22% के रिटर्न मिल चुके हैं, 6 महीने में 5% के रिटर्न मिल चुके हैं। 3 महीने में जिन्होंने पैसे लगाए थे उनको करीब 8.5% के आसपास का रिटर्न, लेकिन 1 मंथ में जिन्होंने लगाया था उनका फ्लैट है। और 1 वीक में 3.76% के रिटर्न और 1 डे में आज जो है 2.96% के रिटर्न के साथ यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। और फाइनेंशियल अगर हम देखते हैं, पहले हम ईयर ऑन ईयर देख रहे हैं, ना हमने पहले क्वार्टर देख रहे हैं। यहाँ दिसंबर 18 और मार्च 19 के बीच जो क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं, तो यहाँ पे नेट सेल्स में जहाँ 935 करोड़ की थी वहीं हो गए ग्यारह सौ छियानवे करोड़ की, जो कि सत्ताईस दशमलव आठ पाँच परसेंट के आसपास की अपसाइड है। और नेट प्रॉफिट में सीधे अगर हम जाते हैं तो जहाँ 107 करोड़ की थी वहीं 138 करोड़ की नेट कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट, हाँ, तो उनतीस दशमलव दो शून्य की परसेंट की जो है बढ़त के साथ है, और लेकिन मार्जिन में यहाँ पे थोड़ा सा इनको झटका लगा है, मार्जिन में दो दशमलव चार पाँच परसेंट की डाउन साइड है, तो मेनली मार्जिन में इनको दबाव आया है, तो इस हिसाब से हो सकता है कि हमें यहाँ पे शेयर प्राइस थोड़ा सा डाउन साइड भी देखने को मिले। और यहाँ हम ईयर ऑन ईयर में जाते हैं तो ईयर ऑन में जहाँ मार्च अठारह से मार्च उन्नीस के हम साल के देखते हैं तो यहाँ पे देखिए नेट सेल्स में भी यहाँ भी thirty six point five seven percent की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी forty five point three nine percent की अपसाइड, लेकिन मार्जिन में यहाँ चार परसेंट, चार परसेंट के आसपास के डाउन साइड है। तो इस वजह से थोड़ा सा शेयर प्राइस अभी बहुत बढ़िया नहीं कर रहा है, इसलिए अट्रैक्टिव वैल्यू पे हमें उपलब्ध है और भी नीचे साइड मिलता है तो अच्छी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर हम देखते हैं जो प्रमोटर्स के पास है, एक सेकेंड, हाँ, प्रमोटर्स के पास डेफिनेटली 58.81% की ज़बरदस्त होल्डिंग है और इसमें जो है म्यूचुअल फंड्स की चार स्कीम्स है, एफ I I जिसमें 85 है और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है रिलायंस कमोडिटीज़ D M C C 9.73%, individual हम जैसे आप जैसे लोग हैं 14.91% करीब 15% के आसपास, और एफ I I ने देखिए यहाँ पे होल्डिंग अपनी इंक्रीज़ की हुई है 0.19% के आसपास। तो आप समझ सकते हैं बेहतरीन company. Rice and rice processing private house 1993 से काम कर रही है। मार्केट कैप हम देख ही चुके हैं। देखिए यहाँ पे टू, अ, करीब ढाई दो रुपये तीस पैसे के पर शेयर के हिसाब से इन्होंने, अ, डिविडेंड पे किया था और नंबर वन कंपनी अपनी इंडस्ट्री में एग्री बिजनेस 94, एनर्जी से 5.87% की इनको आय है। तो फ्रेंड्स अभी आपने देखा KRBL के, अ, बारे में जाना, इसके टेक्निकल और जो मैंने वर्बली बताया कि ये कंपनी बेहतरीन मुझे क्यों लगती है, क्योंकि पास्ट 10 सालों में इसने ज़बरदस्त अच्छा रिटर्न दिया है, इसके सेल्स ग्रोथ भी अच्छी है, इसके आर ओ सी, आर ओ ई और रिटर्न ऑन इक्विटी भी अभी अट्रैक्टिव लग रही है। और आने वाले समय में भी अगर हम फ्यूचर के देखते हैं, ई पी एस वगैरह, तो हमें मुझे लगता है जिस हिसाब से सेल्स ग्रोथ है, जिस प्रकार, जिस प्रकार से इनकी अर्निंग है, तो और मेनली इनका एक्सपोर्ट का काम है, तो चावल के बहुत सारे प्रोडक्ट अलग अलग कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करती है, तो भविष्य में भी ये चलती रहेगी और आपको ज़रूर कमवाती रहेगी। तो अगर आपको ये कंपनी पसंद है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से मशवरा करें और उसके साथ ही अगर आप चाहें तो इसमें आप लेने का मूड बना सकते हैं, इस कंपनी अच्छी है। Thanks for watching this video. बन रही है हमारे साथ नए वीडियो तक के लिए।